हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि भारतीय रेलवे locomotive विफलता की समस्या का समाधान कैसे करता है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। आज की वीडियो को हम अपने एक दर्शक के अनुभव के तौर पर उनके ही जुबानी समझने की कोशिश करेंगे। हम बंगाली वर्तमान में सबसे प्रसिद्ध त्योहार श्री दुर्गा पूजा जारी रख रहे हैं। हमने कल एक रेस्टोरेंट में रिश्तेदारों के साथ रात्रि भोज किया। मेनू भारी था और एक भोजन प्रेमी के रूप में मैं वह सब खाता हूँ। इसके कारण मुझे लगा कि डाइजेस्टिव लेने के बाद भी मुझे पूरी रात बेचैनी महसूस हुई। आज सुबह मेरी पत्नी ने एक पैथोलॉजिकल लैब कर्मचारी को बुलाया और उसने मेरा रक्त का नमूना लिया। नतीजा अभी आना बाकी है। मैं अब सैतालीस साल का हूँ। मेरी पत्नी मेरे साथ कोई असफलता नहीं होने देती, इसलिए वह मेरे साथ कोई भी अनियमितता ढूंढना चाहती है। यह एक निवारक उपाय है। अगर कुछ भी गलत पाया जाता है तो मुझे डॉक्टरों से परामर्श करना होगा और उसके अनुसार दवा लेनी होगी ताकि मेरे साथ कोई विफलता ना हो। locomotive में भी मानव शरीर की तरह विभिन्न उपकरण और सहायक उपकरण शामिल होते हैं। किसी locomotive को बिना किसी विफलता के चलाने के लिए सभी मूल्यवान हैं। मेरे ब्लड सैंपल की जांच की तरह भारतीय रेलवे के सभी locomotive विभिन्न प्रकार की शेड्यूल जांच और समय समय पर रखरखाव से गुजर रहे हैं। निरीक्षण या जांच के वाक्यांश है ट्रिप निरीक्षण, P O H, A O H, I O H आदि। भारतीय रेलवे के प्रत्येक locomotive का अपना बेस शेड होता है। एक निश्चित अवधि के बाद विशेष locomotive को मेरी तरह किसी भी अनियमितता के लिए निर्धारित निरीक्षण के लिए अपने बेस शेड में वापस आना होगा। रखरखाव के लिए एक वैग नाइन को क्रेन के माध्यम से उठाया गया, लेकिन यदि locomotive में कुछ भी गड़बड़ी पाई गई तो उसे ठीक कर दिया गया। प्रत्येक निरीक्षण की एक निर्धारित समय सीमा होती है। विशेष निरीक्षण उस अवधि के साथ पूरा किया जाना चाहिए। locomotive के रखरखाव और उचित संचालन से खुली लाइन में locomotive की विफलता को कम किया जा सकता है, जैसे आप अपने शरीर के साथ व्यायाम और देखभाल जैसे रखरखाव करते हैं, जैसे जंक फूड, देर रात की पार्टियों आदि से बचें। लेकिन यह सब करने के बाद कुछ देर बाद एक खुली लाइन पर locomotive फेल हो गया। यह कुदरती है, यह एक मशीन है और एक मशीन विफल हो सकती है। locomotive विफलता की मुख्य समस्या यह है कि यह उस railway ट्रैक के railway यातायात को अवरुद्ध कर देता है, इसलिए यह हाईलाइट हो गया है। रेलगाड़ियां ट्रैक से बंधी होती हैं और पूरी तरह से आवाजाही उस ट्रैक का पतन बन जाती है। खराबी पाए जाने पर loco pilot ने तुरंत इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दी। साथ ही वह फोन पर बात करके विशेषज्ञों से सलाह लेकर उस समस्या को दूर करने का प्रयास भी करता है। नियंत्रक को ट्रेनों को मुख्य लाइन से निकालने और निकटतम लूप लाइन में ले जाने के लिए एक अन्य locomotive की व्यवस्था करनी चाहिए। मुख्य प्राथमिकता ट्रैक से ट्रेन के साथ रुकावट या खराब इंजन को हटाना और ट्रेन की आवाजाही फिर से शुरू करना है। उसके बाद उस locomotive के माध्यम से जाने वाले निरीक्षण से उस विफलता का सटीक कारण पता चला। ऐसा इसलिए करना है ताकि भविष्य में उससे होने वाली असफलता से बचा जा सके। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय railway locomotive विफलता की समस्या का समाधान कैसे करता है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को Like करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।